Hey guys, welcome to Resource Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ये मई मंथ की हमारी CULTURE की टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक से, जो कि है tentative list of UNESCO World Heritage Site. देखिए जितनी भी यूनेस्को में World Heritage Sites है तो उसकी एक लिस्ट यहाँ पे लाई गई है, तो उसको भी हम लोग देख लेंगे और हमारे देश में क्या-क्या है उसके बारे में भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो World Heritage Sites हम लोग कहते हैं किसको है, तो World Heritage Sites यानी कि एक ऐसा लोकेशन जो कि आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू है। जैसे आप देखते हो कि ताजमहल, तो ताजमहल ना ही हमारे देश की, ताजमहल आप बोलोगे तो सबसे पहले ध्यान आता है कि वो इंडिया में है। तो आप इंडिया में रहकर बोलो या फिर ऑल ओवर the world में कहीं पे भी आप ताजमहल बोलो तो आपको ये ध्यान में आ जाएगा कि वो भारत में है। तो ये क्या होता है ना कि आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू है, इसके पीछे भी हिस्ट्री छुपी हुई है और ये काफ़ी एक सेवन वंडर्स में से काउंट होता है। तो ये सारी चीज़ें होती है जो कि World Heritage Sites है, यानी कि ऐसा लोकेशन है जो कि आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू है और कुछ हमारे CULTURE को या फिर आप लोग देखो कि नेचुरल सिग्निफिकेंस भी है और काफ़ी एक्सेप्शनल है, चाहे वो कहीं पे भी हो। नेशनल बाउंड्रीज़ की यहाँ पे बात नहीं की जा रही है और आज की भी डेट में ये इंपॉर्टेंस रखता है और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी ये इंपॉर्टेंस रखता है। ये सारे साइट्स जो है इसको यूनेस्को के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं, वो भी इंटरनेशनल ट्रीटी में, जिसको convention concerning the protection of world culture and natural heritage जो कि अडॉप्ट किया गया है 1972 में। एक्चुअली इतने सारे जो साइट्स होते हैं ना उसको यूनेस्को के World Heritage Sites में इसलिए इंक्लूड किया जाता है जिससे कि उसको लाइफ लॉन्ग प्रिजर्वेशन मिल सके। अगर कोई देश है, मान लीजिए कि हम लोग ताजमहल को नहीं कंजर्व कर पा रहे, प्रिजर्व नहीं कर पा रहे। एक समय ऐसा था जब ताजमहल की जो संगमरमर है वो प्योर वाइट है, बट वो कन्वर्ट हो रही थी, अ, थोड़ी सी लाइट येलोइश में, जस्ट because क्योंकि बगल में यमुना रिवर है and Yamuna river got polluted. Still, वो भी अभी भी पॉल्यूशन उसमें बहुत ज़्यादा है, बट एक समय था कि उसमें क्लोरीन, आर्सेनिक ये सारे कॉन्सेंट्रेशंस जो है ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ चुकी थी, इसलिए वहाँ पे पॉल्यूशन बहुत हो गया था। तो इस वजह से हमारी ताजमहल की जो ब्यूटी है वो थोड़ी डिग्रेड हो रही थी। तो मानिए कि हमारे देश में तो चलिए हम लोग सक्षम है कि हम अपने ताजमहल को फिर से वापस से रेनो रेनोवेट कर लिए, फिर से उसको जो है एकदम से वाइट मार्बल में हम लोग ले आए। लेकिन अगर कोई देश है जो कि आर्थिक तंगी से वो अगर गुजर रहे हैं और उनको लगता है कि वो कंजर्व और प्रिजर्व नहीं कर पाएँगे, तो उनको यहाँ पे यूनेस्को के द्वारा हेल्प किया जाती है, फिनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती है कि जो भी यहाँ पे हमारी CULTURE और जो नेचुरल सिग्निफिकेंस है इस तरीके के साइट्स का, तो उसको प्रिजर्व कर सके। ओके, नॉमिनेशन लिस्ट अगर हम लोग देखें तो टेंटेटिव लिस्ट है, नॉमिनेशन फाइल है एंड फाइनल इंस्क्रिप्शन होता है। टेंटेटिव लिस्ट है, जैसे कि आपकी एग्जाम डेट होती है तो एक टेंटेटिव डेट दी जाती है कि हाँ एक लगभग सा अंदाज़ा है कि इस टाइम पे होगा, बट ये कंफर्म नहीं होता है। तो उसी तरीके का एक लिस्ट है, यानी कि फर्स्ट स्टेप होता है कंट्री का कि वो यहाँ पे अपने इंपॉर्टेंट नेचुरल और जो कल्चर हेरिटेज साइट्स है जो भी उनके बाउंड्री के अंदर लोकेटेड है तो उनकी वो यहाँ पे नाम दे सकते हैं। नॉमिनेशन फाइल है, it means कि यूनेस्को जो है ये सारे प्रॉपर्टी जो भी टेंटेटिव लिस्ट में होते हैं तो उसको वो देखते हैं और जो कंट्री है वो यहाँ पे नॉमिनेशन डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करते हैं with necessary documentation and map, फिर उसको एवोल्यूशन के लिए सेंड किया जाता है एक एडवाइजरी बॉडीज़ को। फाइनल इंस्क्रिप्शन होते हैं, it means कि एक बार साइट्स को यहाँ पे नॉमिनेट कर लिया गया, इवेल्युएट कर दिया गया और वर्ल्ड जो हेरिटेज कमेटी है उनके द्वारा ये देख लिया गया, फाइनल डिसीजन ले लिया गया कि ठीक है इसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इंक्लूड करना है, तो फिर कर लिया जाता है। World Heritage Sites इंडिया में अगर हम लोग देखें टोटल कितनी है, सो इसको याद रखिएगा, this is very important point. 38 sites है जो, जो कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में आपको देखने को मिलेगा। 30 ये हमारा कल्चरल है, 7 नेचुरल है एंड 1 मिक्स्ड है। इटली और चाइना है जिसमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा, 55 ईच है। अगर ये भी आपसे पूछा जाए कि कौन सी देश है जिसमें कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट सबसे ज़्यादा है, सो ये आपका जो है इटली और चाइना है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि 6 साइट्स के बारे में कुछ यहाँ पे बातें। सबसे पहला है iconic river front of historic city of Varanasi जो कि यूपी में है। तो 6.5 किलोमीटर ये आपका लॉन्ग देखने को मिलेगा, रिवर गंगा है जो कि आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा इसका इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है, जिसमें कि लॉफ्टी बिल्डिंग्स है, हॉली साइट्स है एंड घाट्स है। यहाँ पे अगर हम लोग देखें 84 स्टेप्स घाट्स है और साथ ही साथ जो कि यूनिक है इंडियन टाइपोलॉजी के लिए, जो भी आर्किटेक्चर इंटरफेरेंस है ये रिवर के साथ। साथ ही साथ 5 घाट अगर हम लोग देखें तो इसको पंच तीर्थिस कहा जाता है, जो कि हमारे मत्स्य पुराण में ये आपका एंशिएंट टेक्स्ट है, बहुत पुराना ये टेक्स्ट है जिसमें कि इसको मेंशन किया गया है। तो ये 5 घाट्स क्या क्या है, एक है आसी, उसके बाद है यहाँ पे दशाश्वमेध एंड मणिकर्णिका एंड then यहाँ पे पंचगंगा एंड then यहाँ पे आदि केशव। ओके, सो पंचगंगा के बारे में याद रखिएगा कि ये माना जाता है कि एक मीटिंग पॉइंट है 5 रिवर्स का, इसलिए इसको पंचगंगा कहते हैं। And what are that five rivers, तो ये है गंगा, यमुना, सरस्वती, किनारा, किराना एंड यहाँ पे ढूढ़पार पाप। तो ये ध्यान रखिएगा। साथ ही हिंदुइज्म के अलावा वाराणसी जो है ये काफ़ी कल्चर, स्पिरिचुअल और जो रिलीजियस ट्रेडिशन है बहुत सारे रिलीजन का, उससे ये कनेक्टेड है। जैसे कि लॉर्ड बुद्ध, तो लॉर्ड बुद्ध ने अपनी फर्स्ट सरमन कहाँ दी थी, तो ये आप लोग देखोगे कि वाराणसी सारनाथ में। साथ ही साथ जो है अकॉर्डिंग टू जैन ट्रेडिशन देखें तो ये बर्थ प्लेस है हमारे 4 जैन तीर्थंकर्स का। सबसे पहले है सुपार्श्वनाथ और उसके बाद है चंद्र प्रभु एंड then यहाँ पे श्रेयसनाथ एंड यहाँ पे पारस पारस्वत पारसनाथ, ओके, जो ट्वेंटी थर्ड यहाँ पे तीर्थंकर्स थे। तो इनमें आप देख सकते हो कि बुद्ध की भी यहाँ पे वैल्यू है एंड जैन ट्रेडिशन में भी यहाँ पे वैल्यू है। गुरु नानक की बात करें तो ये वाराणसी दो बार पहुँचे थे सिक्सटीन सेंचुरी में। आलमगीर मॉस्क है जो कि पंचगंगा घाट में है, ये भी मुगल एम्पायर जो औरंगज़ेब है उनके द्वारा ये बनाया गया था, तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा। अदर ट्रेडिशन अगर प्रैक्टिस देखें यहाँ पे तो वुडन टॉय यहाँ पे बनाया जाता है, साड़ी बनाई जाती है, सिल्क वीविंग होती है, metal wood, terracotta handicraft paintings और संस्कृत लैंग्वेज की यूज़ की जाती है। वैदिक चैंटिंग आज के भी डेट में देखने को मिलेगा। जो वेद है हमारे यानी कि ऋग्वेद, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, तो ये चार वेद की जो चैंटिंग है आज भी यहाँ पे जो है प्रचलित आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सेकंड आता है टेम्पल्स ऑफ कांचीपुरम जो कि तमिलनाडु में है। तो ये हमारे रिवर वेगावती के बैंक में ये आपका सिचुएटेड है। हिस्टोरिक टेम्पल्स है कांचीपुरम, यहाँ पे वन थाउजेंड टेम्पल्स आपको अंदर देखने को मिलेंगे। और कांचीपुरम जो है ये कैपिटल है, पल्लव डायनेस्टी का था जो कि सिक्स टू नाइन्थ सेंचुरी तक रहा था। और इलेवन टेम्पल्स में से देखें जो कि नॉमिनेशन में यहाँ पे आपका रखा गया है, उसमें से इंपॉर्टेंट वन क्या है तो कैलाशनाथ टेम्पल है जो कि यहाँ पे पल्लव किंग जो राजसिम्हा फर्स्ट है यानी कि नरसिम्हा वर्मन द्वितीय, इनके द्वारा ये बनाया गया था। ये सबसे पुरानी स्ट्रक्चर है कांचीपुरम में। और ये जो टेम्पल है इसमें आप देखो कि यूनिक सिक्सटीन साइडेड शिवलिंग जो है वो यहाँ पे आपका कार्व्ड किया हुआ है, यानी कि ब्लैक ग्रेनाइट को काट काट के जो है यहाँ पे सिक्सटीन जो शिवलिंग है वो बनाया गया है यहाँ पे कैलाशनाथ टेम्पल में, तो काफ़ी यूनिक है। उसके बाद सेकंड टेम्पल है यहाँ पे एकाम्बरेश्वर टेम्पल जो कि one of the five major Shiv temple है, पंचभूत स्थलम्स। और जो टेम्पल है राजगोपुरम, ये वन ऑफ द टॉलेस्ट है, सबसे बड़ा ये टेम्पल है, 57 मीटर है साउथ इंडिया में। और ये विजयनगर किंग के द्वारा बनाया गया था। यहाँ पे एक नोटेबल फीचर इसकी ये है ना कि इसको देखिए hallway with thousands of pillar, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पिलर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही उसके बाद थर्ड देखें तो यहाँ पे है वरदराज पेरुमल टेम्पल जो कि लॉर्ड विष्णु को डेडिकेट करते हैं। यहाँ पे 108 दिव्य देशम है जो कि यहाँ पे 12 अलवर सेंट के द्वारा विजिट किया गया था। 100 पिलर्स यहाँ पे मंडपम है जो कि विजयनगर किंग के द्वारा इसको बनाया गया था। उसके बाद है उलगांड पेरुमल टेम्पल, ये टेम्पल भी यूनिक फीचर है, इसमें चार दिव्य देशम देखने को मिलेगा, तो ये ध्यान रखिएगा, जो कि हमारे देश में और कहीं पे भी इस तरीके का नहीं देखने को मिलता है। कांचीपुरम काफ़ी फेमस है सिल्क वेविंग के लिए, कांचीपुरम सिल्क साड़ी भी आप पहनते देखते होंगे। आ, हाँ, तो ये तो आप लोग जानते हो <clears throat> कांचीपुरम जो सिल्क साड़ी। बाकी ये टेम्पल्स में आप देखो तो यहाँ पे गोपुरम है, पिकॉक है, नाइटिंगल्स है, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। काफ़ी फ्लोरल डिज़ाइन है, फ्लावर्स की पूरी डिज़ाइन बनी हुई है, तो काफ़ी खूबसूरत है। Megalithic sites of higher Bengal जो कि आपका कहाँ है, बंगाल, जो कि कर्नाटक में। अब यहाँ पे अगर हम लोग इस साइट के बारे में देखें, हायर बंगाल के बारे में, तो यहाँ पे 1000 मेगालिथिक ब्यूरियल स्ट्रक्चर है जो कि यहाँ पे ग्रेनाइट पिक पे आपका सिचुएटेड है मोर देन 25 ईयर्स से। और साथ ही साथ अनदर यूनिक फीचर अगर हम लोग देखें तो प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग आपको देखने को मिलेगा, जो पत्थरों पे ये लोग पेंटिंग करते थे। 11 रॉक शेल्टर्स है जो कि डिस्कवर किया गया है, जिसमें कि ऐसे रॉक शेल्टर है यानी कि पत्थरों का रहने वाला घर बना हुआ था, जिसमें कि काफ़ी ह्यूमन फिगर्स देखने को मिला। हॉर्स राइडर है यहाँ पे, रो ऑफ डियर्स बने हुए हैं, तो ये सारी पिकॉक्स वगैरह जो है वो रॉक शेल्टर में बने हुए थे। साथ ही इस साइट्स में एक्सेप्शनल इंसाइट भी देखने को मिलेगा कि फ्यूनररी और रिचुअल्स प्रैक्टिसेस भी होते थे आयरन एज में। इंडिया में अगर हम लोग मेगालिथिस की बात करें तो ये हमें पेनिसुला साउथ में, डेक्कन प्लेटू में, विंध्यास में, नॉर्थ वेस्ट रीजन में देखने को मिले थे, तो इतना ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है ये जितने भी लोकेशन है ना ये कहाँ है और किस लिए इंपॉर्टेंस है, ये थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा। बाकी ये हमारी टेंटेटिव लिस्ट है। अब देखते हैं कि इन सारे साइट्स को इंक्लूड किया जाता है कि नहीं किया जाता है, बट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से this sites are getting very important. Okay, so Bhedaghat Lemta Ghat in Narmada valley जो कि मध्य प्रदेश में। तो बेदघाट की बात करें तो वन प्ले ओनली प्लेस है रिवर नर्मदा कोर्स में जहाँ पे थर्टी मीटर्स डीप जॉर्स देखने को मिलेगा और जो धौंधार फॉल है ना उसी में ये फॉर्म करता है। साथ ही अगर हम लोग देखें बेदघाट एरिया तो ये ओनली एग्जाम्पल है रीजनल मेटामॉर्फिज्म जो कि लाइम स्टोन में है और डायनासोर फॉसिल्स जो है वो भी नर्मदा वैली में पाए जाते हैं, पर्टिकुलरली इसी एरिया में। नर्मदा जो है अरम, अमरकंटक से ये ओरिजिनेट होती है और फिर वेस्ट में फ्लो होती है जो कि रिवर रिफ्ट वैली में, और सतपुरा और विंध्यास के रेंज के बीच में आपको नर्मदा फ्लो होते हुए दिखेगी। और ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, it means कि ये अरेबियन सी में जाकर गिर जाती है। नेक्स्ट है सतपुरा टाइगर रिजर्व्स जो कि ऑलरेडी ये मध्य प्रदेश में है। तो लोकेटेड कहाँ है? होशंगाबाद में सतपुरा टाइगर रिजर्व्स एक प्राइम एग्जाम्पल है सेंट्रल इंडियन हा-, हाईलैंड इकोसिस्टम का। साथ ही यहाँ पे 17% जो इंडिया की टाइगर पॉपुलेशन है वो यहाँ पे सतपुरा टाइगर रिजर्व्स में ही देखने को मिलता है एंड 12% यहाँ पे टाइगर हैबिटाट है। It means कि यहाँ पे 12% जो टाइगर है वो यहीं पे रहते हैं। सतपुरा टाइगर रिजर्व्स की बात करें तो इसको first biosphere reserves of Madhya Pradesh declare किया गया था 1999 में। यहाँ पे ऑलरेडी 3 प्रोटेक्टेड एरिया है। First one is Satpura national park and Bori sanctuary and Pachmarhi sanctuary. Archaeological significance अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे 55 रॉक शेल्टर्स है, वैसे ही पत्थरों का शेल्टर्स है जहाँ पे आप 15,000 से लेकर 10,000, अ, 1500 से लेकर 10,000 ईयर्स ओल्ड तक देखने को मिलेगा। इतने पुराने भी है जिसमें वॉल पेंटिंग की हुई है और वॉल पेंटिंग में कुछ जानवरों की पेंटिंग बनी हुई है जैसे एलिफेंट है, टाइगर्स है, डियर्स है। तो ये सारे एल्फ-, एल-, अ, ये सारे जो है आपके बने हुए हैं। उसके बाद है यहाँ पे मराठा मिलिट्री आर्किटेक्चर जो कि महाराष्ट्र में है। तो यहाँ पे 14 फोर्ट्स हैं जो कि सेवनटीन सेंचुरी से देखने को मिला है। और कुछ इंपॉर्टेंट अगर अब इसमें से हम लोग देखें तो शिवनेरी फोर्ट है जो कि बर्थ प्लेस है छत्रपति शिवाजी का। अलीबाग है जो कि यहाँ पे, अ, ये कुलाबा फोर्ट भी कहते हैं, नेवल बेस है छत्रपति शिवाजी का। और राजघाट फोर्ट है, तो ये फोर्ट जो है वन ऑफ द फोर्ट है जो कि मुगल से ये आपको देखने को मिलेगा जब शिवाजी एक ट्रीटी ऑफ पुरंदर साइन किए थे और लॉन्गेस्ट ऑक्यूपाई किया गया था इनके द्वारा। तो जो नेटवर्क है ये फोर्ट का, ये हिल्स में ही बना हुआ है, लैंड में है, सी में है, जो कि एक्सीलेंट एग्जांपल है कि कैसे एग्जिस्टिंग जो टेरेन लैंडस्केप है उसको यूज़ किया जा रहा था गोरिल्ला वॉरफेयर को डेवलप करने के लिए। गोरिल्ला वॉरफेयर जो स्ट्रैटेजी है जो शिवाजी और मराठा आर्मी के द्वारा ये डेवलप किया जा रहा था, तो ये आप लोग देखो कि चाहे पानी हो चाहे आपका आ, किसी भी तरीके का ज़मीन हो, तो वो सब में ये जो है आपका हिल्स में ये फोर्ट बनाए गए थे। So these are the location which is very important, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल भी देख लेते हैं, रिक्लाइनिंग बुद्धा। तो इस तरीके से आप देखो रिक्लाइनिंग बुद्धा है। एक्चुअली इंडिया का लार्जेस्ट जो स्टैचू है रिक्लाइनिंग बुद्धा, हमेशा आप देखोगे कि सिटिंग पोस्चर में रहता है, स्टैंडिंग पोस्चर में रहते हैं बुद्धे के, बुद्धा का।
जितना भी स्टैचू आपको देखने को मिलता है, बट इट इज़ रिक्लाइनिंग. इस तरीके की ये जो स्टैचू है ये सबसे बड़ी स्टैचू है जो कि इन, आपका इंस्टॉल किया जा रहा है Buddha international welfare mission temple में, जो कि कहाँ है तो बोध गया में, इट मीन्स कि बिहार। एक रिक्लाइनिंग बुद्ध स्टैचू जो है ये रिप्रेजेंट करता है कि Buddha during his last illness, जब अंतिम समय में इनकी ये बीमार हो गए थे तब उस समय की ये पॉस्चर यहाँ पे दिखाई जाती है। और परिनिर्वाणा में जब ये इंटर हो रहे थे, इट मीन्स कि एक ऐसा स्टेज था जिसमें कि ग्रेट सेल्वेशन ये अचीव कर रहे थे आफ्टर डेथ, ठीक है। तो स्टैचू अगर हम लोग देखें रिक्लाइनिंग बुद्धा का, तो उनको ये शो किया जाता है कि वो राइट साइड से वो जो है लेटे हुए हैं और इनकी हेड जो है वो कुजन में रेस्टिंग है और इनके राइट एल्बो में। साथ ही इसका मतलब ये है कि सारे विंग्स जिनमें ये पोटेंशियल है अवेकेंड का और रिलीज़ किया जाएगा cycle of death and rebirth का। इट मीन्स कि आपको पता है कि बुद्धा जी की जो कुछ टीचर्स है उसमें आप ये भी जानते हो कि ये चीज़ें ये हमेशा कहते थे कि ये एक साइकिल चलते रहता है, मतलब कि जन्म और मृत्यु का ये एक साइकिल है, जो इस धरती में आया है उसको एक दिन जाना ही होगा। तो इस चीज़ को जो है बुद्ध, आप कह सकते हो कि ये रिक्लाइनिंग पोजीशन उनकी ये शो कर रही है। ये फर्स्ट डिपिक्ट किया गया था गांधार आर्ट में और साथ ही साथ ये आपसे पूछा जाएगा कि रिक्लाइनिंग बुद्ध जो है ये पहली बार कहाँ दिखाया गया था, तो ये गंधार आर्ट में दिखाया गया था, ये भी ध्यान रखना है। साथ ही रिक्लाइनिंग बुद्धा इन इंडिया अगर हम लोग देखें तो ऐसी पोजीशन आपको ऐसी स्टैचू केव 26 ऑफ अजंता में देखने को मिलेगा, जहाँ पे 24 फीट लॉन्ग और 9 फुट टॉल जो है स्कल्पचर्स इस तरीके की बनाई गई है। और कुशीना नगर में भी है जो कि आज की डेट में यूपी में है। साथ ही अगर रिक्लाइनिंग बुद्धा आउटसाइड इंडिया देखें तो भारत में तो देख लिए कि हमारे यूपी में है, महाराष्ट्र में है, बिहार में है। लेकिन अगर हम लोग इंडिया के बाहर देखें तो श्रीलंका और इंडिया में बुद्ध जो है मोस्टली अपनी सिटिंग पोस्चर ही शो करते हैं, बैठे हुए पोस्चर में ही हो गए। और रिक्लाइनिंग पोस्चर्स जो है वो मोर प्रिवलेंट है कहाँ, तो थाईलैंड में। अदर पार्ट भी है south Asia, south east Asia में भी। लार्जेस्ट रिक्लाइनिंग बुद्ध अगर आप देखो कि वर्ल्ड में तो 600 फुट जो है वो आपका ताइवा बुद्ध है जो 1992 में म्यांमार में बनाया गया है। बामला बुद्ध परिनिर्वाणा जो कि पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस में है, ये सबसे पुरानी स्टैचू है पूरे वर्ल्ड में। और लेट 15 में अगर हम लोग देखें तो 70 मीटर स्टैचू जो है रिक्लाइनिंग बुद्धा का वो हिंदू टेम्पल साइट्स में ये बनाया गया है जो कि कंबोडिया के अंकोर में है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। कहाँ कहाँ है, तो श्रीलंका में है, म्यांमार में है, साथ ही साथ आपका जो है पाकिस्तान में है एंड कंबोडिया में है। तो ये चार आपको कंट्री भी याद रखनी है। साथ ही साथ हमारे देश में कहाँ है, तो मैं महाराष्ट्र में है, यूपी में है एंड बिहार में है। ओके, और हमारे जो है हिस्ट्री में इनका कहाँ से निकल कर आता है, तो गंधार आर्ट से ही इनकी जो है रिक्लाइनिंग पोजीशन निकल कर आती है। ठीक है, इसका क्या मतलब है, कहाँ कहाँ है, ये सारी चीज़ें हम लोग देख लिए। तो CULTURE आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे गवर्नमेंट स्कीम्स और एथिक्स की भी लेसन आपको मिल जाएगी। तो मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे। अगर आपको ये लेसन अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट के सजेशन है तो कमेंट कीजिए एंड मेक श्योर कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। मिलते हैं कल, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.